नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sumit Rathi, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। अच्छा दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी जो ना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। इसके अंदर में हम बहुत छोटी-छोटी चीज़ें और बहुत जो हमारी रेगुलर तैयारी है उनका मतलब हमें एक सामंजस्य बनाना पड़ता है। हमने कुछ पढ़ा और हम भूल गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी किसी वीडियो में देखा और हम भूल गए, वो एक दिक्कत होती है। तो देखो, आपके लिए जो मेरी कमिटमेंट है उसमें कभी कोई कमी रही नहीं है और उसी कमिटमेंट को मैं फिर से दिखाने दोबारा से आ गया हूं आप लोगों के लिए। मेरी जो वीडियो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, किसी वीडियो के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं काट के आपके सामने लेके आऊंगा, वो बाइट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पूरा वीडियो दोबारा ना देखना पड़े। सो ये अगेन मेरा जो कमिटमेंट है आपके प्रति, तो ये उसका एक प्रमाण मैं देना चाहता हूं, मैं और कुछ आपके लिए करना चाहता हूं। सो दोस्तों प्लीज इन चीज़ों को लाइक कीजिएगा, इनको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। जितना प्यार आपने मुझे दिया इनको भी, इन वीडियोस को भी इतना प्यार दीजिएगा। एंड साथ साथ दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे साथ मिलके यूपीएससी को एक साल में क्रैक करना चाहते हैं तो मैं आपको अश्योरेंस दे रहा हूं, हम करके दिखाएंगे। और उसके लिए आप जुड़िए अनअकैडमी के साथ में प्लस कोर्स में। तो प्लस कोर्स में जब आप एनरोल करें तो बात कर लीजिएगा, सिंपल बोल दीजिएगा कि आप कोड यूज करना चाहते हैं SUMIT10। SUMIT10 कोड जब आप यूज करेंगे दोस्तों SUMIT10, तो आपको मिलेगा मेरा गाइडेंस। पूरी यूपीएससी की तैयारी में आप मेरे साथ रहोगे, मैं खुद आपको गाइड करूंगा इस यूपीएससी की तैयारी में और इंश्योर करेंगे कि विद इन 1 ईयर हम इस अनअकैडमी, इस यूपीएससी के एग्जाम को क्रैक कर सकें। साथ ही साथ आप सभी बच्चों से निवेदन करूंगा, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल आपको पीछे दिख रहा है, इससे भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Let's crack it. Bluebugging, bluebugging क्या होती है दोस्तों? <clears throat> आप अभी भी देख लो, ज्यादातर का ना जो bluetooth है वो ऑन रहा होगा, ठीक है, bluetooth सबने ऑन छोड़ रखा है। ईयरबड, ईयरपोड, ईयर कुछ कुछ उनको नाम दिया जाता है, वो bluetooth से कनेक्ट होते हैं। इसीलिए आप यूजुअली क्या रखते हो, अपने फ़ोन का bluetooth हमेशा ऑन रखते हो और उसको डिस्कवरेबल मोड में रखते हो कि कोई भी ढूंढे तो उसको आपका फ़ोन का bluetooth मिल जाए। आजकल ऐसे हैकर बैठे हैं जो इसी चीज़ का वेट कर रहे होते हैं कि किसका bluetooth डिस्कवरेबल है। एक बार अगर उनको मिल गया आपका bluetooth डिस्कवरेबल है, अगर मिल गया उनको, ढूंढ लिया उन्होंने, तो फिर वो क्या करते हैं दोस्तों, वो कुछ ऐसे मालवेयर को भेजते हैं, सेंड करते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, आपकी जैसे यूजुअली हम कनेक्ट करते हैं तो हमें पेयर करने के लिए ऑथेंटिफिकेशन देना पड़ता है। हम अपने फ़ोन में आता है कि पेयर करें ना करें, लेकिन जब वो अटैक करते हैं ना तो वो पेयरिंग का वो नहीं आएगा, वो सीधा उसको कनेक्ट कर लेंगे। उसके बाद तुम क्या बात कर रहे हो वो सारी उनके पास रिकॉर्ड होती है। यूजुअली, यूजुअली ज़्यादातर वो फ़ोन इससे कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं जिसके अंदर में हम अपना जो है bluetooth डिवाइस यूज़ करते हैं, ठीक है, सुनने वाला जो हम आजकल यूज़ करते हैं ना, ठीक है, वो ज़्यादा प्रोन है, ठीक है, जिनका ब्लू डबी, bluebugging हो सकती है। तो इसीलिए यार इसके लिए कुछ समाधान भी बताऊंगा। पर होता क्या है कि अगर आपका bluetooth डिस्कवरेबल मोड में है तो जो हैकर होगा वो आप पे अटैक मारेगा और अटैक मारते टाइम पे आपको ऑथेंटिकेशन देने की भी ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप उसकी परमिशन ले लेगा।
फिर आप क्या बात कर रहे हो, किससे बात कर रहे हो, क्या मैसेज आ रहा है, क्या मैसेज भेज रहे हो, सारा डेटा उसके हाथ में। और अकाउंट में अगर 200-400 रुपये पड़े हैं वो भी उसको पता <laughs> रहेगा, वो भी निकाल सकता है वो। तो ये एक दिक्कत है। तो इसके लिए क्या करो भाई, एक एंटी वायरस जो है उसका इस्तेमाल करो, बढ़िया सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करो, फ़ोन को समय समय पे चेक करते रहो, bluetooth को ऑफ रखो और सेटिंग में जाके bluetooth को डिस्कवरेबल मोड से हटा दो, ठीक है, उसको डिस्कवरेबल मत रखो, ठीक है। bluetooth को तभी ऑन करो जब आप कोई डिवाइस यूज़ कर रहे हो, तो अननेसेसरी किसी भी bluetooth डिवाइस को आप खुला मत छोड़ो, ठीक है, ये रीज़न है। कई बार क्या होता है आपके फ़ोन में अचानक से बहुत ज़्यादा डेटा इस्तेमाल हो जाता है, डेटा स्पाइक हो जाता है एकदम से, तो ऐसे सिचुएशन में अपने फ़ोन को देखते रहो, चेक करते रहो, ठीक है। तो यही इसका एक तरीका है जिससे आप बच सकते हो। बाकी तो आजकल यार पता तो किसी चीज़ का कुछ भी नहीं है, ठीक है। bluebugging इसको हम कहते हैं। What is bluebugging and how it is used to hack the Bluetooth enabled device. कैसे हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं Bluetooth enabled device को हैक करने के लिए। जीएस पेपर 3, cyber security, cyber welfare challenges to the internet security through the communication network. So apps that let use, user to connect the smartphone or laptop to the wireless ear plug can record conversations at the burst vulnerable to the hack. भाई ऐसी ऐप जिसमें, जैसे कोई भी ऐसी ऐप जिसके अंदर में हमारे जो कान में लगाने वाले सिस्टम है वो एक्टिवेट हो सकते हैं, तो कह रहा है कि उससे bluebugging हो सकती है और आप जो भी बोल रहे हो, जिससे भी बात कर रहे हो, वो पूरा का पूरा डेटा आपका रिकॉर्ड हो सकता है। bluebugging जो है it is form of hacking, ये एक प्रकार की hacking होती है that let hacker access to a device through the discoverable Bluetooth. इसके अंदर में हैकर को आपका जो डिस्कवरेबल bluetooth है, ठीक है, यूजुअली होता है, ठीक है, तो वो उसकी वजह से आपके फोन का उसको एक्सेस मिल जाता है। एक बार जब उसको डिवाइस आपका दिख गया, वंस अ डिवाइस और phone is bluebugged, a hacker can listen to call, read and send message and steal and modify your contact, ठीक है। जो डिवाइस है, कोई भी Bluetooth Enabled device जो है उसकी bluebugging हो सकती है भाई। वायरलेस ईयरबड जो bluetooth से कनेक्ट होते हैं वो सबसे ज़्यादा उनके ऊपर अटैक हो सकता है, they are most prone to the attack of these devices, ठीक है। और प्रोसेस क्या होती है मैंने बताया, यदि आपका bluetooth ऑन है, ठीक है, तो पेयरिंग के लिए, तो पेयरिंग की जरूरत नहीं है उसमें। It works by exploiting Bluetooth connectivity in device. अरे मान के चलो आपका वो है ईयरपोड ही है या कुछ भी है, आपने उसका bluetooth ऑन रख रखा है, डिस्कवरेबल मोड पे है, तो कोई दूसरा हैकर जो है ना उसको एक्सेस कर लेगा। अब उसमें परमिशन देने की जरूरत नहीं है। For bluebugging to the happens the device Bluetooth must be discoverable mode. आपका बस डिस्कवरेबल मोड पे होना चाहिए आपका डिवाइस। आपकी ईयरपोड है मान लो जो लगाते हो कान में, अगर वो डिस्कवरेबल मोड में है ना तो उसी का एक्सेस ले लेगा वो, और वो ब्लू ईयरफोन तो कम से कम चल रहे हैं तो उससे उसको सब कुछ पता चलता रहेगा। एक बार जब कनेक्शन उसको मिल जाता है ना हैकर को, ठीक है, तो हैकर क्या करता है फिर ब्रूट फोर्स के साथ अटैक करता है। एक टाइप का मालवेयर होता है जिससे परमिशन की जरूरत नहीं पड़ती, वो डायरेक्ट आपके उसका जो है बाईपास कर देता है ऑथेंटिफिकेशन को, सीधा जाके वो उससे कनेक्ट हो जाता है। They can install malware in the compromise device to gain unauthorised access to it. इससे क्या होता है दोस्तों, वो अनाधिकृत पहुंच प्राप्त कर लेते हैं और आपका डिवाइस जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। फिर उसमें कोई भरोसा नहीं है कि आपकी बातें जो हैं वो कौन-कौन सुन रहे हैं, आपको भी नहीं पता चलेगा। Sir what are the preventive measure, क्या है इसके प्रिवेंटिव मेजर, आप कैसे रोक सकते हो? तो सबसे पहला तो अपना bluetooth ऑफ रखो यार, डिस्कनेक्ट करके रखो। और bluetooth डिवाइस जो है जब काम में ना हो, ठीक है, पेयर हो तो अच्छी बात है, आप सुन रहे हो कुछ अलग बात है, लेकिन जब नहीं है काम का तो उसको बंद रखे। अपनी bluetooth फोन के अंदर में अगर ऐसा कुछ सस्पिशियस हो रहा है तो उसके ऊपर नजर रखो, फोन को चेक करते रहो। bluetooth डिवाइस को अनडिस्कवरेबल मोड पे रखो। आप मॉडर्न एंटीवायरस सिस्टम जो है उसको इस्तेमाल करो दोस्तों, ठीक है। हमेशा कोशिश रखो कि अपना सिस्टम का जो सॉफ्टवेयर है वो लेटेस्ट वर्जन में रखा जाए, ठीक है। जो पब्लिक वाईफाई होते हैं ना, जो फ्री में वाईफाई मिल रहा है, ये कभी भी ना फ्री के वाईफाई का इस्तेमाल मत करो। आजकल मिलते हैं मेट्रो पे इधर उधर, तो फ्री के वाईफाई से हमेशा बचो। कभी भी आपके फ़ोन में एकदम से बहुत ज़्यादा डेटा इस्तेमाल कर लिया अपने फ़ोन ने, ऐसा अगर कहीं भी हो तो उस चीज़ों को मॉनिटर करते रहो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा भी bluetooth से और भी कई प्रकार के साइबर अटैक होते हैं, वो कौन से हैं? जैसे bluebugging हो गया, ऐसा ही एक और टर्म है जिसको हम ब्लू जैकिंग कह रहे हैं, और ऐसा एक और भी है जिसको हम क्या कह रहे हैं दोस्तों, bluesnarfing. तो ये अलग-अलग चीजें हैं, ठीक है। ये bluetooth साइबर अटैक हैं दोस्तों, जो तीन डिफरेंट प्रकार के हैं। एक बार देख लेना ये क्या-क्या होता है। अब बात करते हैं दोस्तों रिलेटेड सर्च। सर हम क्या पढ़े इससे? देखो एक क्वेश्चन तो आता है साइबर अटैक से, साइबर सिक्योरिटी से, हर बार यूपीएससी एक सवाल पूछती है। तो साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव क्या है आपको पढ़ना है, साइबर स्वच्छता केंद्र क्या होते हैं, और नेशनल साइबर सिक्योरिटी स्ट्रेटजी 2020। मैं कह के दे रहा हूं दोस्तों, इनमें से एक सवाल तो पूछ ही लिया जाता है। एक क्वेश्चन 100% आता है और उसमें भी वो आता है कि भारत सरकार क्या कर रही है, ठीक है, what are the different initiatives taken by the government of India, ठीक है, जिससे हम साइबर सिक्योरिटी को इंश्योर कर सकें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रीलिम्स में आपसे सवाल क्या पूछेगा? प्रीलिम्स में कहेगा सर ये bluebugging क्या होती है, bluebugging किस प्रकार से होती है, कैसे हम इसको रोक सकते हैं, और bluebugging के अलावा भी मैंने तीन प्रकार के जो साइबर अटैक बताए हैं जो bluetooth से होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। एक सवाल था 2017 में पूछा था यूपीएससी ने, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे सवाल पूछते हैं। In India it is legally mandatory for which of the following to report on cyber security incident. कह रहा कि अगर भारत के अंदर में ना ये लीगली मतलब कानूनी तौर पे आवश्यक है कि आपको अगर साइबर अटैक होता है तो रिपोर्ट करना पड़ेगा किसको, सर्विस प्रोवाइडर को जो सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, डेटा सेंटर या बॉडी कॉर्पोरेट्स, कौन सा सही है? 2017 में पूछा था ये सवाल। सो तीनों तीनों बातें सही है। भारत के अंदर में लीगली ये है, ऐसा अनिवार्य है कि अगर डेटा ब्रीच होता है, साइबर सुरक्षा से संबंधित कोई दुर्घटना होती है, तो जो सेवा दे रहा है उसको भी बताना पड़ेगा, जो डेटा केंद्र है उसको भी, और जो सर्विसेज ले रहा है कॉर्पोरेट बॉडी उसको भी।